हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? तो आज Microsoft ने एक Laptop लॉन्च करा तो उसके बारे में हम बात करेंगे। तो Microsoft ने एक Microsoft Surface laptop studio launch करा है, जो थ्री टाइप ऑफ़ Laptop है। आपका Laptop भी है, टैब भी है और आपका Studio भी, जिसमें आपके पिक्चर वगैरह एडिटिंग करनी है तो उसके साथ पेंसिल भी मिलती है। पेंसिल के साथ आप पिक्चर ड्रॉ वगैरह करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं और touchscreen के साथ ये अवेलेबल है। तो 14.4 के समथिंग डिस्प्ले है इसकी और काफ़ी अच्छी रेजोल्यूशन वाली डिस्प्ले है। तो उसके बारे में डिटेलिंग के बाद तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो डिस्प्ले की हम बात करेंगे तो डिस्प्ले इसमें 120 हर्ट्ज़ का डिस्प्ले आता है और जो कि रेजोल्यूशन जो हमें देता है 24 four into seven hundred का पी पी I pixel दो two zero one P P I pixel है और काफ़ी बढ़िया डिस्प्ले के साथ आता है और डॉल्बी विजन इसमें सपोर्ट करती है screen, Dolby vision screen support करती है और काफ़ी अच्छी क्वालिटी की डॉल्बी विजन स्क्रीन होती है। अगर आप किसी नई टीवी में जो देखोगे तो काफ़ी अच्छी डॉल्बी स्क्रीन आती है और काफ़ी अच्छा रेजोल्यूशन मिलता है हमें। आइस पे फोकस भी नहीं पड़ता और काफ़ी अच्छी क्वालिटी में फोर के वगैरह देखने में काफ़ी अच्छी लगती है। तो ये multitouch स्क्रीन है और काफ़ी अच्छी होती है multitouch स्क्रीन। प्रोसेसर की बात करेंगे तो I five eleven generation processor आएगा इसके अंदर और जो कि विंडो 11 के साथ सपोर्टेड है। विंडो 11 आपको इसमें इंस्टॉल हो ही आएगी। और हम इसके सिक्योरिटी पर्पज़ से आप बात करेंगे तो सिक्योरिटी में firewall firewall T P M for enterprise guide security BitLocker के सपोर्ट करता है और काफ़ी अच्छी ये Technology है जो Microsoft ने यूज़ करी है इसमें। तो और जो अगर हम लॉगिन वगैरह करते हैं तो ज़्यादातर हम लॉगिन में क्या करते थे, आप पासवर्ड डालेंगे उसी से लॉगिन होता था या फेस से होता था। तो इन बिल्ड Microsoft में इसमें ने इसमें फेस डिटेक्शन लॉगिन दिया है, फेस के थ्रू आप साइन इन कर सकते हैं और काफ़ी अच्छी चीज़ है ये कि आपको वो पासवर्ड एंटर वगैरह करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी इन फ्यूचर में। और जो Microsoft के सपोर्टेड सॉफ्टवेयर हैं जो कि आपको ट्रायल बेसिस पे भी मिल सकते हैं इसमें और मे बी परमानेंट भी मिल सकते हैं आने वाले टाइम में जब फुल वीडियो इसके बारे में बताएंगे आपको। तो जो विंडोज़ आएगी, विंडो होम और प्रो दोनों आएंगी इसमें और आपको इसमें एक्सबॉक्स की इस पे एप्लीकेशन वगैरह सपोर्ट भी करेंगे अल्टी और Microsoft ऑफिस 365 भी सपोर्ट करेगा इसमें, जो कि प्री इंस्टॉल आएगा, आप उसको लाइसेंस वगैरह लेके आगे भी बढ़ा सकते हैं। और एसेसरी सपोर्ट की बात करेंगे तो एसेसरी सपोर्ट में इसमें पेंसिल आती है। तो पेंसिल वगैरह आपने देखा होगा आई पैड वगैरह में जैसे पेंसिल आपको अलग से परचेज़ करनी पड़ती है। अभी इसका क्लियर नहीं हुआ कि इसके साथ आएगी अलग से लेनी पड़ेगी। तो हो सकता है लेटेस्ट वाले Laptop में वो बिल्कुल ही लेटेस्ट जो वर्जन होगा टॉप वाला, उसमें इनबिल्ड बॉक्स में ही निकले।
तो उसके लिए बाद में बात करेंगे जब ये लॉन्च होगा। तो ये लॉन्च जब होगा मतलब आज लॉन्च हो गया है और जो आपको मार्केट में अवेलेबल जो हो जाएगा तो ये मार्च ऑफ़ एट के समथिंग मार्केट ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों में हमें अवेलेबल मिलेगा। तो इसमें सेंसर वगैरह भी काफ़ी अच्छे दे रखे हैं और काफ़ी बढ़िया है जो इस Technology यूज़ करी है माइक्रोसॉफ्ट में। कंपटीशन में भी इस Laptop से तो ये लगता है कि आने वाले टाइम में ये मैकबुक को टक्कर देने वाला Laptop हो गया। तो पावर की हम बात करेंगे तो पावर आई फाइव में जो है कि जो पावर बैकअप जो हमें मिलेगा इसमें चार्जिंग होने के बाद तो 19 घंटे का हमें आई फाइव प्रोसेसर में मिलेगा और आई सेवन में 18 घंटे का, क्योंकि आई सेवन में एक्स ग्राफिक के साथ, इंटेल एक्स ग्राफिक के साथ आएगा और आई सेवन में गो फोर्स का आर टी एक्स तीन सौ पचास T I laptop G P U with four G B D D R six G P U memory के साथ हमें ये मिलेगा। तो उसमें एक घंटे का हमें बैकअप कम मिलेगा और इसमें जो U S B type C मिलेगी U S B type C two मिलेंगी थंडरबर्ड फोर और three point five M M jack headphone का भी मिलेगा, ये बहुत अच्छी बात है। One X surface contact port भी मिलेगा, जिसके थ्रू में भी हम कार्ड वगैरह एक्सेस कर सकेंगे। और वेट की बात करेंगे तो one seven four point nine gram का आई फाइव मिलेगा और one eight two zero point two gram का आई सेवन Laptop मिलेगा। तो काफ़ी ज़्यादा वजन भी नहीं रहेगा, लाइट वेट है, क्योंकि ये मेटल बॉडी के साथ आता है तो उस हिसाब से तो काफ़ी बढ़िया ही है। तो फेस अनलॉक तो आपको बता ही दिया था कि फेस अनलॉक आपका जो है कि फेस destruction के साथ होगा, जैसे आजकल हम smartphone यूज़ करते हो फेस दिखा और फ़ोन खुल जाता है, तो वैसे ही होगा। और जो कैमरे की बात करेंगे तो कैमरा बहुत ही अच्छा है इसमें, वन एट्टी पिक्सल का रेजुलेशन कैमरा आएगा और काफ़ी अच्छा कैमरा है। मैं भी अभी तक के Laptop में किसी भी Laptop में इतना बढ़िया कैमरा नहीं है जो इसमें Laptop में दिया गया है। और स्पीकर की बात करेंगे तो डॉल्बी विजन स्पीकर आते हैं और काफ़ी अच्छे साउंड देते हैं, डॉल्बी एटम्स के नाम से आते हैं जो स्पीकर। और वाईफाई इसमें six point eight zero two point eleven A X compatible होगा और जो ब्लूटूथ होगा वो होगा हमारा फाइव पॉइंट वन Technology के साथ, जो अभी की लेटेस्ट Technology होगी। और कलर ऑफ की बात करें तो प्लेटिनम कलर आएगा। जो कैसिंग होगी मैग्नीशियम एंड अल्मोनियम दोनों के साइड आएगी, one year on side warranty मिलेगी, one year limited hardware warranty जो मेंशन कर रखी है। और कीबोर्ड की बात करेंगे तो active mouse moving and control होगा, जैसे कि आपको स्क्रीन को आगे पीछे कर सकते हैं तो वो एक्टिव कंट्रोल टाइप का हो गया कि आप स्क्रीन को आगे पीछे करेंगे तो वो एक्टिव मूविंग मैकेनिज्म कीज़ होगी। और हम फंक्शन की बात करेंगे तो फंक्शन की आपको विंडो विंडो डिटेक्शन बटन होंगे, मीडिया कंट्रोल, स्क्रीन ब्राइटनेस और ब्राइटनेस वगैरह। तो बैकलाइट आएगा, कीबोर्ड में भी इसमें लाइट होगी और बैटरी। तो प्राइस की बात करते हैं तो प्राइस आपका आई सेवन सोलह जी बी रैम और दो सौ छप्पन एस एस डी जो सबसे सस्ता Laptop है, कमर्शियल जो प्राइस आया है वो आया है एक लाख छप्पन हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये के आसपास। और आई फाइव सोलह जी बी पाँच सौ बारह एस एस डी के साथ हम बात करेंगे तो एक लाख चौहत्तर हज़ार छः सौ निन्यानवे रुपये का। और आई सेवन सोलह जी बी पाँच सौ बारह G B S S D की बात करेंगे तो दो लाख तेरह सौ निन्यानवे रुपये के अप्रोक्स है। और आई सेवन में बत्तीस जी बी रैम और one T B hard disk दो लाख चौवन हज़ार छः सौ निन्यानवे रुपये के आसपास का प्राइस आएगा। और आई सेवन बत्तीस G B one terabyte hard disk और क्वाड्रो प्रोसेसर के साथ जो क्वाड्रो है वो इसके साथ आएगा, वो आएगा आपका तीन लाख प्लस। और जो आई सेवन बत्तीस G B two T B hard drive तो वो दो लाख नब्बे हज़ार अप्रोक्स। और आई सेवन बत्तीस जी बी टू टी बी जो इनका टॉप एंड वेरिएंट है, टॉप एंड मॉडल है, तो वो उसका प्राइस आएगा तीन लाख तैंतालीस हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये। तो वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।